दोस्तों, स्वागत है आपका Aman Analysis में। तो दोस्तों, बहुत दिन से बच्चे पूछ रहे थे कि NDA 1 या फिर NDA 2 में कितने मार्क्स लेकर आएँ कि हमारा जो सिलेक्शन है वो 100% हो जाए। तो दोस्तों, आपको पता है कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स होता है आउट ऑफ 900 जो आपका रिटन एग्जामिनेशन होता है, और उसके बाद 900 मार्क्स का आपका एसएसबी इंटरव्यू होता है। तो ये दो टाइप के कट ऑफ बनते हैं और इन दोनों को जोड़कर आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट आती है। तो अभी फिलहाल तो हम लोग केवल रिटन एग्जाम की बात करते हैं, क्योंकि अभी फिलहाल तो हम लोग एसएसबी के लिए कुछ कर नहीं सकते। तो रिटन एग्जामिनेशन में हमको 900 में से कितने नंबर लेने हैं, सेक्शन वाइज भी ओवरऑल वाइज भी। तो चलिए बात करते हैं एकदम डिटेल में। अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके मेरा मोटिवेशन ज़रूर बढ़ाना। तो दोस्तों, अभी आप देख रहे हैं ये है एक मार्क्स लिस्ट जो अनाउंस की जाती है यूपीएससी के द्वारा। तो इसमें टाई प्रिंसिपल एक बार देख लेते हैं, जो कि हमने आज तक कभी देखा नहीं है कि अगर दो लोगों के मार्क्स इक्वल हो जाए तो क्या होगा। तो देखो, in case of equal marks in aggregate, यानी कि अगर आपके इंटरव्यू और आपका रिटन एग्जामिनेशन दोनों का अगर मार्क्स इक्वल हुआ किसी दो कैंडिडेट का, तो जो बच्चा रिटन एग्जामिनेशन ज़्यादा स्कोर कर रहा होगा उसका जो रैंक है वो उस हाई होगा, यानी कि उस बच्चे को लिया जाएगा। ठीक है। दूसरा चीज़, अगर, अगर जो आपका रिटन एग्जामिनेशन का मार्क्स भी इक्वल निकला, मान लो आपका एसएसबी और रिटन एग्जामिनेशन दोनों का इक्वल निकला, तो जिस बच्चे के जनरल एबिलिटी टेस्ट यानी जीएटी में ज़्यादा होगा उसको ज़्यादा हाई रैंक मिलेगा, यानी कि उसको रैंक उससे ऊपर रहेगी उस बच्चे से। लेकिन अगर जीएटी के मार्क्स भी इक्वल निकले, ये कंडीशन होती है, अगर जीएटी के मार्क्स भी इक्वल निकले तो जो एज है यानी कि जो सीनियर होगा एज में उनकी रैंक हाई होगी। तो ये तीन कंडीशन है टाई प्रिंसिपल के, ये जो फॉलो होते आए हैं NDA में। ठीक है, उम्मीद करता हूँ ये चीज़ नहीं है और आपको पता होनी चाहिए सारी चीज़ें। तो दोस्तों, आपको जिस तरीके से पता है कि इस बार दोनों का पेपर एक साथ होने वाला है, यानी कि NDA 1 का NDA 2 का पेपर एक साथ होने वाला है, यानी कि दोनों का सेम पेपर होगा, लेकिन दोनों का रिजल्ट अलग होगा, दोनों का कट ऑफ भी अलग होगा। ठीक है, तो देखिए दोस्तों कि क्या है, जो आपका NDA फर्स्ट अटेम्प्ट है, जो NDA आपका फर्स्ट अटेम्प्ट है, इसमें ये देखा गया है कि जो कट ऑफ है वो हाई रहती है। आप देख सकते हैं ये NDA 2019 का है ये जो लिस्ट है, तो इसमें आप देख सकते हो 342 नंबर थे with at least 25% marks in each subject. ये थी 2019 की कट ऑफ। तो इसी तरीके से मतलब मैक्सिमम टाइम तो यही देखा गया है जो NDA 1 का जो कट ऑफ है वो हमेशा हाई रहती आई है। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि इसमें ट्वेल्थ के बच्चे बहुत अटेम्प्ट में आते हैं, यानी कि जो बच्चे ट्वेल्थ का एग्जाम दे चुके होते हैं वो उसको अटेम्प्ट करते हैं, तो जाहिर सी बात है। और अब तो क्या है, अब तो सितंबर में सबका एग्जाम है, तो सबको बहुत टाइम मिल गया पढ़ने के लिए, ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है। तो ये जाहिर सी बात है जो NDA 1 की कट ऑफ है वो हाई रहेगी।
हाई रहेगी, यानी कि आप मान सकते हो कि 350 तक जा सकती है NDA 1 की कट ऑफ, 340 से 350 तक जा सकती है NDA 1 की कट ऑफ, ठीक है। और आप ये देखो, अब जो सेकंड वाला जो यानी कि NDA 1 2020 के लिए तो इतने बच्चे हो गए, 7000 बच्चे मान लो, और NDA 2 का जो एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम तो सेम है, लेकिन NDA 2 में आप देख सकते हो कि उनमें से ही बहुत सारे बच्चे होंगे, क्योंकि वही बच्चे रिपीट करने वाले हैं एग्ज़ाम। आप समझ रहे हो ना, मतलब दोनों के लिए एलिजिबल होंगे ऐसे बच्चे, कम से कम 60% बच्चे तो ऐसे ही होंगे जो क्लियर करेंगे NDA 2 का एग्ज़ाम, जो NDA 1 भी क्लियर कर चुके हैं। आप बात समझ रहे हो? तो, तो अगर जो NDA 1 वाले NDA 2 को क्लियर कर रहे हैं, अगर NDA 1 का कट ऑफ 350 जाता है तो जाहिर सी बात है कि जो NDA 2 है उसका कट ऑफ भी इसके ही अराउंड रहेगा। अब बात क्लियर आ रही है, समझ आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? तो इससे ये पता चल रहा है कि जो दूसरा वाला NDA 2 का होगा उसमें भी जो कट ऑफ है वो NDA 1 से के बराबर भी रह सकती है और हाई भी रहने के चांसेस हैं, ठीक है। तो ये मेरे को आपको समझाना था कि यानी कि 350 से हाई ही रहेगी कट ऑफ। अब देख सकते हो कि मतलब ये सारी चीज़ें होती हैं। और अगर सेक्शनल कट ऑफ की बात करें जो 25% रहती है, वो 25% भी हो सकती है, 30% भी हो सकती है, ठीक है। वो डिपेंड करता है कि सेक्शन कितना हार्ड पूछा गया है, कितना आसान पूछा गया है। आप बात समझ रहे हो? तो कट ऑफ का ये पूरे फैक्टर हैं जो इस बार रहने वाले हैं, मतलब इस बार आपको ध्यान में रखने हैं। तो ये सारे फैक्टर कट ऑफ के हैं। अब मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूँ, आपको बताना चाह रहा हूँ यार, आपको जो मेहनत करनी है वो बहुत अच्छी तरीके से करनी है, ठीक है। जो नंबर लेने हैं आपको वो भी अच्छे लेने पड़ेंगे, तब जाकर आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको समझ आ गया होगा। अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। चलता हूँ मैं, जय हिंद, जय भारत।